अब गाइज यहाँ पे मेन पार्ट ये हुआ, यहाँ पे कंप्लीट अभी हमारा एक पार्ट तो कंप्लीट हो गया कि जो हमारा सर्विस थी मैंने एक्शन एग्जीक्यूट करवा दिया अपनी सर्विस का किसमें, बैकग्राउंड में, ये चीज़ हमारी पूरी हो गई। बट क्योंकि ये बैकग्राउंड में हो रहा है एंड अब जब हमारी जॉब एक बार शुरू हो जाती है गाइस, मुझे स्टॉप भी करवानी पड़ेगी एंड जो हमारी जॉब फिनिश होगी वो किस पे होगी, मेन थ्रेड पे फिनिश होगी, राइट। एंड ये तो जो हमारा एसिंक टास्क होता है तो इसमें डू इन बैकग्राउंड किसके लिए यूज होता है गाइस, बैकग्राउंड के लिए यूज होता है। एंड अगर हमें फोरग्राउंड जो हमारा मेन थ्रेड होता है उसके लिए कुछ रन करवाना होता है तो उसके लिए कौन सा कॉलबैक मेथड होता है हमारे पास, ऑन पोस्ट एग्जीक्यूट, राइट। तो अब गाइस क्या करना है, यहाँ पे हमें जॉब स्टॉप करनी है अपनी कि जब हमारी जॉब पूरी हो जाए उसके बाद क्या है, रुक, रुकनी भी चाहिए मेन थ्रेड पे। तो यहाँ पे क्या कर लेते हैं, ऑन पोस्ट एग्जीक्यूट को अपना ओवरराइट कर लेते हैं ताकि हम जो अपनी जॉब है उसे स्टॉप करवा सकें किसमें, मेन थ्रेड में। तो यहाँ पे क्या कर लेते हैं, ओवरराइट कर लेते हैं सिंपल एंड इसे लिख लेते हैं protected void on post execute और ये क्या लेगा गाइस, ऑब्जेक्ट लेगा सिंपल एंड इसको कर देते हैं सिंपल ओ एंड क्या दे देते हैं इसमें वैल्यू दे देते हैं। अब क्या वैल्यू देनी है गाइस, मुझे इसमें सिंपल जॉब जैसी फिनिश हो जाए ये उसके लिए, राइट। तो यहाँ पे सिंपल हम क्या दे देंगे, जॉब फिनिश, राइट। तो यहाँ पे आप देख सकते हो हमारे पास क्या आ गया, जॉब फिनिश आ गया है। तो यहाँ पे सिंपल क्या दे देंगे, जॉब फिनिश मेथड दे देंगे। और इसमें क्या पास करना है, जैसे आप यहाँ पे देख सकते हो गाइस दो चीजें मांग रहा है, जॉब पैरामीटर मांग रहा है जो ऑलरेडी मैंने आपको बता दिया है कि क्या था। तो यहाँ पे सिंपल क्या दे दूंगा मैं, जॉब पैरामीटर्स दे दूंगा। और दूसरी चीज क्या मांग रहा है, बुलियन नीड्स रीशेड्यूल, क्या हमें रीशेड्यूल करना है इसे, तो इसे क्या कर देंगे हम, फॉल्स कर देंगे। बेसिकली रीशेड्यूल क्या होता है इसकी, बेसिकली कितनी बार जो हमारी जॉब है वो कितनी बार रन होगी, मतलब ऑलरेडी अगर रन हो गई है तो कितनी बार और रन होनी है हमारी जॉब। तो यहाँ पे ऑलरेडी अगर हमारी जॉब फिनिश हो गई है तो मुझे रीशेड्यूल नहीं करनी है, तो इसलिए यहाँ पे क्या कर दिया हमने, सिंपल इसे फॉल्स कर दिया है। अब क्या कर देते हैं गाइस, जो हमारा एसिंक टास्क है उसे क्या कर देते हैं, एग्जीक्यूट कर देते हैं। तो अभी तक क्योंकि हमने एग्जीक्यूट नहीं करा है तो यहाँ पे सिंपल क्या आ गया हमारा एम बैकग्राउंड टास्क पे क्या आ गया, एग्जीक्यूट मेथड आ गया। ओके, तो यहाँ पे क्या आ गया हमारा एग्जीक्यूट आ गया एंड यहाँ पे क्या हो गया हमारा कंप्लीट हो गया। एक चीज और बची है बस गाइस, यहाँ पे जो रिटर्न कर रहे हैं क्या वैल्यू रिटर्न कर रहे हैं हम, फॉल्स। तो यहाँ पे क्या वैल्यू रिटर्न करनी है मुझे, ट्रू करनी है। तो सिंपल यहाँ पे क्या दे देंगे हम, ट्रू दे देंगे एंड यहाँ पे क्या दे दी मैंने, ट्रू वैल्यू दे दी गाइस। एंड इसके बाद गाइस एक चीज और यहाँ पे क्या हो गया हमारा ऑन स्टार्ट जॉब हो गया, राइट। ऑन स्टार्ट जॉब जो हमारा मेथड था इसका जो हमने इंप्लीमेंट किया था ये तो हो गया है। अब इसके बाद अगर आप देखोगे हमारे पास एक मेथड और है ऑन स्टॉप जॉब। ओके, तो ये वाला जो ऑन स्टॉप जॉब है तो बेसिकली गाइस ये वाला मेथड क्या करता है कि अगर हमारे पास कोई एरर आ जाए, एरर इन द सेंस आप ये सोच लो कोई हम सिंक कर रहे हैं नेटवर्क पे, राइट, जॉब हमारी सिंक कर रही है, जॉब रन हो रही है बेसिकली नेटवर्क रिक्वेस्ट पे, एंड कोई इंटरप्शन आ गया, राइट, हमारा नेटवर्क चले गए या कोई और इंटरप्शन आ गया, तो जॉब को स्टॉप कौन करता है, ये वाला मेथड करता है, जो रिट्राई करने के लिए बार बार क्या करेगा, पिंग करेगा कि अगर बीच में इंटरप्ट हो गया या कोई और लॉजिक हो गया है तो उसे क्या करना है उसके। तो ये कौन हैंडल करेगा, हमारा ऑन स्टॉप जॉब। तो ये भी क्या कर लेते हैं, आप इसे भी देख लेते हैं इसे कैसे सेट करना है। ईजी लॉजिक है गाइस, इसमें ज़्यादा कुछ है नहीं। तो क्या चेक कर लेंगे गाइस इसमें, इफ जो हमारा एम बैकग्राउंड टास्क है क्या वो इक्वल्स टू है नल के, सॉरी इक्वल्स टू नहीं, sorry not equals to, okay. तो यहाँ पे गाइस थोड़ी स्पेस दे देते हैं। तो यहाँ पे अगर नहीं है तो हमारा जो एम बैकग्राउंड टास्क है, राइट, इसे क्या कर देते हैं हम, कैंसिल कर देंगे। तो यहाँ पे क्या आ गया हमारा, कैंसिल आ गया, और इसमें वैल्यू क्या कर दे देंगे गाइस, ट्रू कर देंगे, एंड इसकी वैल्यू जो रिटर्न जाएगी वो भी क्या कर देते हैं, ट्रू कर देते हैं। तो यहाँ पे क्या हो गया गाइस, मेरा ऑन स्टॉप शेड्यूल हो चुका है। बेसिकली क्या करेगा, अगर हमारा टास्क नॉट नल है, राइट, तो बेसिकली क्या कर दे, ये इसे क्या कर दे, कैंसिल कर दे। बहुत सिंपल सा लॉजिक है गाइस, कुछ इसमें प्रॉब्लम की बात नहीं होनी चाहिए आप लोगों को। तो यहाँ पे क्या हो गया, हमारा पूरा एग्जीक्यूट हो चुका है गाइस। जो हमारी जॉब सर्विस थी हमने क्या कर दिया, उसे बैकग्राउंड टास्क में रन करवा दिया है। एंड यहाँ पे हमारा डू इन बैकग्राउंड में किसमें हो रहा है, बैकग्राउंड में हो रहा है। एंड यहाँ पे गाइस हमारा क्या रह गया, एक सेमीकोलन रह गया है, ये हो गया, कोई एरर नहीं है। तो बेसिकली गाइस ये क्या हो रहा है, हमारे बैकग्राउंड टास्क हो गए ऑन पोस्ट में। इस चीज़ का हमेशा ध्यान रखना गाइस, बस इसमें इन चीज़ों का ध्यान रखना कि कौन सी चीज़ हमारी मेन थ्रेड पे हो रही है, कौन सी बैकग्राउंड थ्रेड पे रन हो रही है, कौन सी चीज़ कैसे हैंडल कर रहे हैं, ये चीज़ हमें डिसाइड करना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि ये चीज़ें आपको आनी चाहिए इस पॉइंट ऑफ टाइम पे, क्योंकि background thread and main thread guys ध्यान रखना बहुत ज़रूरी होते हैं इन चीज़ों के। इवन जैसे ये वाला हमारा ऐप है, बहुत छोटे टास्क हैं, बहुत कोई ज़्यादा मिनिमलिस्टिक बिल्कुल काम कर रहे हैं, बट फिर भी हमें ध्यान रखना है कि हम क्या करें, इसे बैकग्राउंड पे ही रन करें, ताकि क्या है हमारा ऐप बिल्कुल अच्छे से रन हो। एंड इन फ्यूचर अगर हम ज़्यादा फंक्शनैलिटी ऐड करें तब भी ये क्या ना हो, लैग ना हो। एंड अब गाइस क्योंकि हमने यहाँ पे क्या कर दिया है, एक सर्विस क्रिएट कर दिया है, water reminder Firebase job service, तो किस पे चलते हैं, एक काम रह गया है हमारा क्या, मैनिफेस्ट पे। मैनिफेस्ट में मैंने आपको बताया था गाइस, कोई सी भी अगर आप सर्विस करोगे तो आपको क्या करना पड़ेगा, उसे डिक्लेयर करना पड़ेगा। तो जैसे हमने यहाँ पे डिक्लेयर करा था, आप क्या कर देते हैं, यहाँ पे अपनी सर्विस को भी डिक्लेयर कर देते हैं जो हमने क्या करी है, क्रिएट करी है। तो गाइस हम यहाँ पे क्या कर लेते हैं, एक अपना सर्विस का टैग और दे देते हैं। यहाँ पे क्या कर देते हैं, डिक्लेयर कर देते हैं अपनी सर्विस। एंड जैसा आप देख सकते हो गाइस, जैसे मैंने दिया, यहाँ पे हमारे पास ऑलरेडी क्या आ चुका है, water reminder Firebase job service. तो हमें क्या इसका नेम क्या सेलेक्ट करना है, water reminder Firebase job service, क्योंकि जो हमारी इंटेंट सर्विस थी वो ऑलरेडी हमने ऊपर डिक्लेयर कर दी है। एंड यहाँ पे क्या आ गया, एक्सपोर्टेड क्या आ गया हमारा, फॉल्स आ गया। एंड सिंपल क्या हो गया, यहाँ पे हमारा सर्विस क्रिएट हो गया। अब गाइज यहाँ पे एक चीज़ और चाहिए मुझे, यहाँ पे एक इंटेंट फिल्टर और लगाऊंगा मैं। क्यों लगाना है मुझे यहाँ पे इंटेंट फिल्टर, तो वो इसलिए गाइज मुझे क्योंकि इसे लॉन्च करना है। तो यहाँ पे क्या कर देंगे, इसको एक्शन लगा देंगे एंड एक्शन में इसका नेम दे देंगे और बेसिकली गाइस इसके दे देंगे नेम में com dot Firebase dot job dispatcher dot क्या चाहिए मुझे, एक्शन चाहिए किसका, एग्जीक्यूट का। तो यहाँ पे एक्शन दे देंगे हम एग्जीक्यूट एंड यहाँ पे क्या कर देंगे, इसे क्लोज कर देंगे। तो ये बेसिकली गाइस जो हमारा एक्शन है ये किस लिए यूज होता है कि बेसिकली जंप करवा, मतलब किसी भी चीज़ को एक चीज़ में जंप करवाने के लिए, राइट। क्योंकि मुझे क्या चाहिए कि जो मेरा इंटेंट फिल्टर है, जो मेरी बेसिकली फायरबेस जॉब शेड्यूल है, वो क्या हो, एकदम से जैसे ही कोई डिवाइस रिबूट होता है, मान लीजिए हमारा डिवाइस रिस्टार्ट हो गया या फिर कोई नई एग्जीक्यूट फर्स्ट टाइम जो हमारी जॉब शेड्यूल होगी, तो मुझे क्या चाहिए, डिस्पैचर में एक्शन चाहिए। तो यहाँ पे हमने इसीलिए क्या दे दिया, अपना एक्शन एग्जीक्यूट दे दिया है, ताकि ये क्या एक्शन करेगा, इसको क्या रहे, इसको क्लियर रहेगा। ओके, तो एक यहाँ पे क्या हो गया है, हमारा कंप्लीट हो गया है ये एंड्रॉयड मैनिफेस्ट। तो सिंपल इसे क्या कर सकता हूँ, अब मैं क्लोज कर सकता हूँ। तो यहाँ पे किसको, एंड्रॉयड मैनिफेस्ट को अपने बंद कर देंगे गाइस। एंड यहाँ पे हमारा नोटिफिकेशन यूटिल्स की भी ज़रूरत नहीं है, रिमाइंडर टास्क की भी ज़रूरत नहीं है। अब क्या है गाइस, मेरा जो रिमाइंडर टास्क था, राइट, ये जो हमारी फायरबेस जॉब सर्विस है, ये क्या हुई, अभी सिंपल हमने क्रिएट करी है। ओके, अभी तक मैंने आपको एक इसका ऑलरेडी ये वाला क्या है, हमने सिर्फ इसे लॉजिक बताया है कि जो हमारी जॉब सर्विस है वो कैसे वर्क करेगी, कैसे रन करेगी एंड कैसे उसका लॉजिक क्या है। अभी तक जो हमारी जॉब सर्विस है उसको हमने शेड्यूल नहीं करा है। मैंने आपको ऑलरेडी गाइस डॉक्यूमेंटेशन में इसका कोड दिखाया था कि हम कैसे जॉब शेड्यूलर के उसमें कैसे एग्जीक्यूट करेंगे एंड क्या क्या यूज़ करेंगे। तो अब क्या कर लेते हैं गाइस, उसे इम्प्लीमेंट कर लेते हैं एंड उसके लिए ये कौन सा स्टेप होगा, हमारा फोर्थ स्टेप होगा। एंड उसके लिए क्या चाहिए, एक हमें नई क्लास चाहिए, तो वो बना लेते हैं। तो बेसिकली गाइस ये वाली जो हमारी क्लास होगी ये किसमें होगी, सिंक जो हमारा पैकेज है उसी में होनी है। एंड इसे यहाँ पे जावा क्लास क्रिएट कर लेते हैं, इसका नाम दे देते हैं बेसिकली रिमाइंडर यूटिलिटीज। तो जो हमारा रिमाइंडर यूटिलिटीज क्लास है ये क्या करेगा, हमारे जॉब को डिस्पैच करेगा। जितना भी अभी तक लॉजिक है, खाली हमने लॉजिक लिखा है सर्विस के बारे में। अब क्या है, हमारा फायरबेस जॉब डिस्पैचर है उसको लिखना है। तो यहाँ पे क्या कर लेते हैं, क्लास को हमने यहाँ पे दे दिया है। तो यहाँ पे हमारी क्या क्लास क्रिएट हो गई है, रिमाइंडर यूटिलिटीज। एंड इसका काम क्या होगा, खाली मैंने आपको ऑलरेडी बताया था गाइस, हमें सेट करने हैं कौन से अपने डिस्पैचर पे टाइम सेट करना होता है, अलग अलग कॉन्स्ट्रेंट्स होते हैं जो हमें सेट करने होते हैं, वो किसमें करेंगे, हम इस वाली क्लास में करेंगे। तो ये क्या हुआ है गाइस, हमारा सेकंड लास्ट स्टेप है। ओके, फोर्थ पार्ट है। तो इस फोर्थ पार्ट के बाद एक फिफ्थ पार्ट और बचेगा हमारा। पहले क्या कर लेते हैं, इसे पूरा कर लेते हैं, फिर किस पे चलेंगे, नेक्स्ट पार्ट पे चलेंगे। तो गाइज इस पार्ट का फर्स्ट स्टेप हमारा क्या होने वाला है, मुझे क्या चाहिए, यहाँ पे कुछ कांस्टेंट वैल्यूज क्रिएट करनी है, कुछ कांस्टेंट्स चाहिए जिनकी मुझे वैल्यूज भी देनी है और एक वेरिएबल क्रिएट करना है। एंड वो कांस्टेंट्स क्यों है, क्योंकि गाइज मुझे क्या चाहिए यहाँ पे, जैसे मैंने आपको बताया था गाइज कि टाइम लिमिट होती है हमारी, राइट, कि मुझे टाइम विंडो देनी है। तो उस टाइम विंडोज के लिए मुझे क्या चाहिए, कॉन्स्टेंट्स क्रिएट करने हैं, क्योंकि मुझे जो उसके कॉन्स्ट्रेंट्स हैं उसमें सेट करना है ये वैल्यूज। तो मैं उसे बार बार लिखने की जगह क्या क्रिएट कर लेता हूँ, कांस्टेंट क्रिएट कर लेता हूँ ताकि मुझे आसानी हो एंड मुझे कन्वर्ट ना करना पड़े बाद में। तो यहाँ पे क्रिएट कर लेते हैं गाइस। सबसे पहले क्या क्रिएट कर लेते हैं, अपना फर्स्ट कांस्टेंट क्रिएट कर लेते हैं, private static integer final integer and इसका क्या नाम रखेंगे गाइस, रिमाइंडर इंटरवल क्या ले लेते हैं, टाइम। ओके, एंड कितना टाइम रखना है गाइस हमें बीच में 15 मिनट्स रखना है, राइट। तो मैंने इसकी वैल्यू क्या दे दिया, 15 दे दिया। अब क्या क्रिएट कर लेते हैं, दूसरी वैल्यू क्रिएट कर लेते हैं, private static final integer reminder interval. और ये क्या चाहिए गाइस, क्योंकि मैंने आपको बताया था कि मैंने अभी आपको डॉक्यूमेंटेशन में बताया था गाइस, जो हमारा टाइम होता है ये किस में होता है, सेकंड्स में होता है, राइट। तो सेकंड्स में टाइम होगा तो मुझे जो ये रिमाइंडर इंटरवल टाइम है इसे किस में कन्वर्ट करना है, सेकंड्स में इंटरवल करना है। तो ये कांस्टेंट किसके, ये कांस्टेंट किसके लिए बना रहा हूँ मैं, सेकंड्स के लिए बना रहा हूँ। और इसमें बेसिकली कर क्या रहा हूँ गाइस, मुझे जो रिमाइंडर इंटरवल टाइम है जो हमारा 15 मिनट्स है इसको कन्वर्ट करना है किसमें, सेकंड्स में। तो यहाँ पे वही कर रहे हैं हम, सेकंड्स में कन्वर्ट करेंगे।